क्या आपकी पैर फटा हुआ है, वहाँ से ब्लड आता है, आपको चलने में दिक्कत हो रहा है, आप कोई भी काम करो उस पर मन नहीं लगता, आपका मन हमेशा पड़ा रहता है आपके फीट पे, तो फिर आप ज़रूर देखिए ये वीडियो, क्योंकि आज हम आपको बताने जा रहे हैं ऑरिफ्लेम का फीट अप फुट क्रीम के बारे में, जो कि ये आपके फटा हुआ ब्लड आने का और चलने का प्रॉब्लम जो है वो ठीक कर देता है। तो आप ज़रूर देखिए light and sound. Please like us, subscribe us for more update. Thank you. चलिए बात करते हैं ऑरिफ्लेम का फीट अप फुट क्रीम के बारे में। पहले जो है आपका अगर हील फटा हुआ हो या फिर डैमेज हो या फिर वहाँ से ब्लड निकलता हो तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम होता है काम करने में। बेसिकली जो फीमेल लोग हैं ये प्रॉब्लम उनको ज़्यादा आते हैं, क्योंकि आप अगर अच्छी शूज़ यूज़ करो, अच्छी शूज़, तो आपको ये प्रॉब्लम होने का बहुत कम चांसेस है। फिर भी किसी को होता है, बहुत अच्छे शूज़ यूज़ करते हैं फिर भी किसी को होता है। क्यों होता है? क्योंकि फीमेल लोग पानी का काम ज़्यादा करते हैं, वॉशेज का काम ज़्यादा करते हैं, मॉपिंग का काम ज़्यादा करते हैं। ये जो धूल है, मैल है, वो वहाँ पर टिका हुआ रहता है। जब भी धूल और मैल आपके हील पे टिका हुआ रहेगा उसके बाद ही आपको ये प्रॉब्लम आ जाएगा। कोई तो ऐसा क्वेश्चन कर सकते हैं कि मैं तो धूल या मैल का काम नहीं करता, फिर भी क्यों होता है? किसी का ओरिजिन में भी ऐसा होता है, फैमिली का प्रॉब्लम होता है, ब्लड से आ सकता है, होता है। मगर फिर भी आपको अगर ये प्रॉब्लम ठीक करना है तो फिर आपको ज़रूर यूज़ करना पड़ेगा ऑरिफ्लेम का फीटा फुट क्रीम। क्यों हम यूज़ करेंगे? ये क्वेश्चन बार बार बहुत सारे लोग हम पूछते हैं, क्यों हम यूज़ करेंगे? पहले जो है आपका अगर फीट फटा हुआ हो, वहाँ से ब्लड निकल रहा हो, तो पहले ऑरिफ्लेम का ही एक स्क्रबर है जो दूसरे वीडियो में दिखाया गया है, उसको आप पहले यूज़ कीजिए। कैसे? पैर को आपको ठीक से धोना है, रगड़ के धोना है, जो भी मैल है फीट में उसको आपको निकलना है। उसके बाद वो स्क्रबर यूज़ करना है। स्क्रबर यूज़ करके फिर एक धो लीजिए। उसके बाद आप ये फुट क्रीम जो है उसको अच्छी तरह से मालिश कीजिए, अच्छी तरह से मालिश कीजिए। मालिश करने के बाद आपको पैर नीचे रखना ही नहीं है, क्योंकि जब तक ये क्रीम जो है आपके स्किन पे बैठ ना जाए, पैर नीचे में मत रखिए, ठीक है। तो अच्छी तरह से मालिश कीजिए, दिन में दो बार, मिनिमम दो बार। दोपहर को कीजिए, रात को कीजिए, सो जाइए। दोपहर को आप रेस्ट अगर लेते हैं तो अच्छा है, दोपहर को लगा के आप सो जाइए, उठ के आप थोड़ा धो लीजिए उसको, उसके बाद अब अपने काम पे लग जाइए। और रात में भी सोने के वक्त अब उसको लगा लीजिए अच्छे से, उसके बाद आप सो जाइए। अब देखिए ये यूज़ कीजिए। यूज़ करने के बाद एक हफ्ते या फिर दो हफ्ते में आपका रिज़ल्ट देखिए, आपका जो हार्डनेस है फीट में वो थोड़ा थोड़ा करके कम हो जाएगा। जो भी हार्डनेस है आपके फीट में वो थोड़ा थोड़ा करके कम हो जाएगा। ये ऑरिफ्लेम का गारंटी है। हाँ, कोई ये पूछ सकता है कि बहुत दिन से हम यूज़ कर रहे हैं, परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है, क्योंकि आपने ठीक से यूज़ नहीं किया। आपको अगर यूज़ ये आ, काम नहीं कर रहा है तो फिर आपको क्या करना है, पहले गर्म पानी से आपके पा को ब्रश से, आपको पैर को ब्रश से आप ठीक से वॉश कीजिए, उसके बाद स्क्रबर यूज़ कीजिए, उसके बाद ये फुट क्रीम यूज़ कीजिए। अब देखिए एक या दो हफ्ते में आपका रिज़ल्ट जो है वो अच्छा है या नहीं। ये ऑरिफ्लेम का गारंटी है। और एक बड़ी बात जो है, ये बहुत कम दाम में मार्केट में मिला, बहुत कम दाम में, ठीक है, बहुत ही कम दाम में मार्केट में आ रहा है। और इसका सबसे बड़ी बात जो है वो है थोड़ा एक फ्रेगरेंस भी है इसमें, ठीक है। आपके सबसे जो फीट का जो स्किन होता है उसका जो ऑक्सीजन सर्कुलेशन होता है ये वो भी ठीक करता है, ठीक है, और स्मूथ बनाता है। स्मूथ बनाता है, ये क्या दो हफ्ते में ही आपका स्मूथनेस जो है वो आपको नज़र आएगा। और बहुत जल्दी स्किन में ये दाखिल होता है, बहुत जल्दी ये और अपना काम शुरू करता है। तो फिर आपको अगर ऐसा प्रॉब्लम है, लेडीज़ हो या फिर जेंट्स हो, कोई भी यूज़ करता है, आपको अगर ये प्रॉब्लम है जल्दी से इसको यूज़ कीजिए, जल्दी से जल्दी से आप मार्केट से ख़रीदिए और इसको यूज़ कीजिए। कैसे यूज़ करना है, पहले तो आपके पैर को ठीक से धो लीजिए, उसके बाद इसका स्क्रबर है, स्क्रबर से स्क्रब कीजिए, जो मैल है वो भी उड़ जाएगा। उसके बाद जो है ये फ्रीट क्रीम को अच्छी तरह से मालिश करना है। मालिश करने के बाद आपको सो जाना है या फिर रेस्ट लेना है, या फिर आपके पैर को धूल से टच नहीं करवाना है मिनिमम एक घंटे। उसके बाद आप आपके पैर को धो लीजिए, उसके बाद आप काम पे लग जाइए, कोई बात नहीं, जो भी काम है उस पर लग जाइए। आप एक या दो हफ्ते में आपका रिजल्ट देखिए अच्छा होता है या नहीं, ठीक है। ये ऑरिफ्लेम का गारंटी है, बहुत कम दाम में आपको मिल रहा है। और अभी तक जिस किसी ने भी यूज़ किया 90% लोग का इससे फ़ायदा हुआ। कैसा फ़ायदा? जो भी प्रॉब्लम था, जिस जो भी मैं बता रहा था, वो सभी ये प्रॉब्लम जो है उससे छुटकारा पाए। तो आप भी यूज़ कर सकते हैं ये ऑरिफ्लेम का फीट अप फुट क्रीम, और 75 एम एल का मार्केट में अवेलेबल है, बहुत कम दाम में। आप ऑनलाइन में भी उपलब्ध है, आप ऑरिफ्लेम का कोई भी डिस्ट्रीब्यूटर या डीलर से भी ले सकते हैं। और आप ऑरिफ्लेम के वेबसाइट से भी खरीद सकते हैं। तो फिर thank you thank you for watching. Please like us, subscribe us for more updates. Thank you.